अगेन। आज हम GovernanceGovernance and Public PoliciesCSS की एक और थ्योरी कवर करेंगे जो है decentered theory of governance. Basically decentered या थ्योरी ऑफ गवर्नेंस क्या है, किस तरीके से वर्क करती है, इसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ये सारी चीज़ें हम इन गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव में कवर करेंगे। कैंडिडेट्स क्या करते हैं, Decentered Theory को एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव जैसे किसी और सब्जेक्ट में जाके रिलेट करते हैं, इकोनॉमी वगैरह में, फिर उसके नोट्स मेकिंग करते हैं, फिर वो अटेम्प्ट करते हैं जो कि गलत होता है। आज हम ये जो कवर करेंगे ये आपका GovernanceGovernance and Public PoliciesCSS के लिए है और हम उसी से रिलेटेड पढ़ेंगे जो हमें एफपीएससी ने चीज़ें रिकमेंडेड की है। तो देखते हैं Decentered Theory of Governance क्या बोलती है। Government should be in the hands of people rather than center. Institutions perform their functions on the basis of socialization. Actions of government should be performed on the basis of individualism, followed by traditions that forms beliefs and beliefs form government. अब ये बेसिकली क्या होता है कि Decentered Theory बोलती है। अब, अब इसका थोड़ा सा अगर हम बैकग्राउंड देखेंगे ना, उसमें क्या होता है कि जो गवर्नेंस का पावर था ना वो सेंट्रलाइज था। अब सेंट्रलाइज होता है, एक सेंट्रल अथॉरिटी होती है जो आपकी सारी लेजिस्लेशन आपकी होगी, आपके एग्जीक्यूटिंग जो एग्जीक्यूटिव प्लान्स और मशीनरी होती है उनको ओवरसी करती है, ओवरलुक करती है। तो उसमें क्या होता है कि आपकी जो स्टेट में जो डेवलपमेंट होती है ना वो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हैम्पर होती है, वो इफेक्टिव इतनी नहीं होती। तो ये जो इसके प्रोपाउंडर्स हैं वो बोलते हैं कि भाई जो गवर्नेंस होनी चाहिए ना वो डिसेंटर्ड होनी चाहिए। डिसेंटर्ड कैसे होनी चाहिए? Government should be in the hands of people. अब वो जो लोकल पीपल होते हैं ना, सेंट्रलाइज नहीं होनी चाहिए। आप जैसे लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, जैसे हम आगे चल के डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से ये फॉर्म होता है, वो चीज़ें होती है। ये बोलते हैं कि भाई सेंटर के पास नहीं होनी चाहिए, गवर्नमेंट के पास पावर नहीं होनी चाहिए। पावर आपके नीचे जो आपके लोग काम करते हैं ना, उन लोकल्स के पास पावर होना चाहिए कि किस तरीके से पॉलिसी फार्मूलेट हो के हमारे पास आइए, हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, ये भी हमें कौन लोगों को ही पता होगा कि जो हमारे साथ रहता है, हमारे टाउन में रहता है, जो हमारी डिस्ट्रिक्ट में रहता है, उन चीज़ों को उनको पता होगा कि हमें किस चीज़ की नीड है, किस तरीके की डेवलपमेंट चाहिए, लाइट है नहीं है, डेवलपमेंट फर्दर कौन सी चाहिए, ये सारी चीज़ें उनको पता होंगी। और institutions perform their functions on the basis of socialization. अब इसमें क्या होता है कि बेसिकली आपके जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं लोकल गवर्नमेंट के, डिसेंटर्ड इंस्टीट्यूशंस जितने भी हैं ना, वो फंक्शन करेंगे सोशलाइजेशन पे। मतलब कि किस तरीके से सोशलाइजेशन होती है, कोई भी आपका जो लोकल इंस्टीट्यूशन का कोई भी बंदा है, कोई घूमेगा फिरेगा, किसी से मिलेगा, किसी विलेज में जाके उन लोगों से मिलेगा, कम्युनिकेट करेगा, आप लोगों को क्या चीज़ चाहिए, यहाँ पे पानी नहीं है, बिजली नहीं है, फर्दर डेवलपमेंट नहीं है, ये सारी चीज़ें आपकी सोशलाइजेशन पे फंक्शन करें। ये इसके बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक हो गया। उसके बाद actions of the governance should be performed on the basis of individualism followed by traditions that form belief and belief form government. अब ये क्या होता है कि गवर्नेंस के जितने भी एक्शंस हैं ना वो इंडिविजुअलिज्म पे होनी चाहिए कि हाँ भाई ये बंदा है, ये जाके काम करेगा और हम इसी को ही बोलेंगे अपना काम। ये नहीं कि हम उसको बोले, वो बोले ठीक है मैंने हाई अथॉरिटीज को बोल दिया है वो आपके काम करेंगे, वो उनको बोलेंगे ठीक है सर बिजी थे, फिर थोड़े टाइम के बाद ये काम होगा। इस तरीके का नहीं होना चाहिए, मतलब इंडिविजुअलिज्म पे ही फॉलो करना चाहिए। ये आगे इंडिविजुअल इंडिविजुअलिज्म पे क्यों फॉलो होना चाहिए उस पर ये भी हमें आगे जाके जो आपकी थ्योरी आएगी कम्युनिटेरिज्म, उसमें भी ये फर्दर हम इसको ऐड करेंगे, आपको ये सारी चीज़ें फिर और ज़्यादा क्लियर होंगी, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं कि भाई ट्रेडिशंस से हमें जो है ना हमारे बिलीफ बनते हैं, जो कि हमारे कहते आ रहे हैं कि ठीक है आपका ये है, आप इस तरीके से आप काम करते हैं तो आप दूसरे को भी आप उसी से बोलेंगे कि हमारी ड्रेसिंग कोड ये है, फिर वो हम क्या करते हैं हमारे बिलीफ्स बनते हैं और उसी बिलीफ में से क्या बनती है, गवर्नमेंट बनती है। तो उस नॉर्म्स एंड वैल्यूज से जो जो भी अब गवर्नमेंट का हमारे पास जो इंडिविजुअल काम करेगा, हमारा लोकल काम करेगा ना, वो हमारे काम पे पूरा उतरेगा। बेसिकली डिसेंटर्ड ये होता है कि आपका सेंट्रलाइज गवर्नमेंट होती है ना, CEO, top manager, non manager, फिर लोएस्ट नॉन मैनेजर। अब ये जितने भी आपकी हायरार्की है इसमें क्या होता है, ये इनको बताएंगे, ये इनको बताएंगे, ये इनको बताएंगे, भाई जब मसला हल हो सो। अब डिसेंट्रलाइज में क्या होता है कि हर कोई देखे अपने डोमेन में काम करता है जाके, बस एक लोकल गवर्नमेंट का, जैसे आप पाकिस्तान में देख रहे हैं कि एक सेपरेट बजट होता है, वो आया फिर ये अपना काम आपस में ही करेंगे, कहीं और पे वो रिपोर्ट नहीं करेंगे जाके। अकाउंटेबिलिटी होती है, उसकी भी कंडीशंस होते हैं, ठीक है। उसके बाद रिलेशंस कैसे बनता है, जैसे पहले हमने एक डिस्कस किया था थोड़ा एलिमेंट ये वाला, traditions form beliefs and beliefs form government, ये कैसे होता है आपका, ये देखें इंडिविजुअल। अब इंडिविजुअल क्या है, अब ये हम रेशनल चॉइस थ्योरी में भी आगे चल के डिस्कस करेंगे, पर इसमें भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इंडिविजुअल क्या है, takes rational decisions because individual is rational. जो आपका इंडिविजुअल है ना, वो इंडिविजुअल क्या है, इंडिविजुअल एक रेशनल है, एक रेशनल डिसीजन लेता है, मतलब वो उसे पता होता है कि सही क्या है गलत क्या है, इंडिविजुअल वो है, और जो सही होता है ना वो उसी के लिए इंक्लाइन होता है। अब उसके बाद इंडिविजुअल आपका रेशनल हो गया, उसके बाद पब्लिक बिहेवियर क्या है, based on beliefs and traditions. ये किस, देखें जो इंडिविजुअल है रेशनल है ना, वही फॉर्म करते हैं, बिलीफ्स करते हैं, जो सही फैसले करते हैं। अब ये जो ट्रेडिशन एंड बिलीफ्स हैं ये क्या फॉर्म करती हैं, कम्युनिटी। अब कम्युनिटी यहाँ पे एक group of people, member of families हो गए, वो फैमिलीज में क्या है आपका सारे बंदे रेशनल है। अब ये आपकी जो गवर्नमेंट ये कम्युनिटी फॉर्म करेगी वो क्या होगी, बेस्ड ऑन रेशनलिज्म पे, मतलब उसके जितने भी डिसीजन होंगे वो करेक्ट डिसीजंस होंगे।
बेसिकली इस पूरी थ्योरी का क्रक्स ये है, ठीक है। उसके बाद बेसिस ऑफ दिस थ्योरी पे आते हैं। A form of government based on individualism takes decision rationally, जैसे कि मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया। उसके बाद central power devolve to locals as they are rational. अब वही बात आ गई कि डिवोल्यूशन ऑफ पावर होना चाहिए, क्योंकि जो आपके लोकल्स हैं वो क्या हैं, रेशनल हैं और वो अच्छा ही डिसीजन लेंगे जो भी लेंगे। That must be for the betterment of our society, basically ये चीज़ें थी। अब इसमें क्रिटिसिज्म भी है, प्रमोट्स इंडिविजुअलिज्म, भाई इंडिविजुअलिज्म को प्रमोट करती है ये थ्योरी। और इसमें दूसरी ये कि बंदा इंडिविजुअल अपने लिए भी सोच सकता है, ठीक हो गया। Violates the norm of unity, ये यूनिटी के नॉर्म्स एंड वैल्यूज को वायलेट करती है। इग्नोर्स ब्रदरहुड, अब एक कम्युनिटी बन गई, एक कम्युनिटी, एक बंदा है जो रेशनल है, अब वो रेशनल भी तो उसमें नेगेटिव एस्पेक्ट है ना, क्योंकि वो अपने ब्लड रिलेशंस के बारे में सोचेगा, अपनी कम्युनिटी के बारे में सोचेगा, तो जो दूसरे हैं वो उसके क्या, उनको तो ये अवॉइड करेगा। Man is greedy and meany as well. अब यहाँ पे रेशनलिज्म पे ही सारा दिया है, मतलब एक ह्यूमन नेचर का आपको पॉजिटिव एस्पेक्ट दिखाया हुआ है, हालांकि वो मेन एक ग्रीडी, लालची एंड मीनी मतलबी भी है, तो वो गलत भी कर सकता है। तो ये ओवरऑल आपकी हमारी थ्योरी थी decentered theory of governance, जो कि गवर्नेंस एंड Public PoliciesCSS में आती है। तो डिस्कस करते हैं नेक्स्ट में हमारी theory of communitarianism. So till that, अल्लाह हाफिज़।